सुप्रभात बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और घर बैठे पढ़ाई का आनंद ले रहे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम आप सबको व्याकरण में संधि का अध्ययन कराएंगे। संधि संधि का शाब्दिक अर्थ है मेल या मिलाप। जब दो अक्षर या वर्ण मिलते हैं तो उनके मेल से विकार या उत्पन्न परिवर्तन उत्पन्न होता है। वर्णों के इसी मेल को संधि कहते हैं। जैसे गैधन इका, गायिका। संधि की परिभाषा, दो वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार या परिवर्तन उत्पन्न होता है उसे संधि कहते हैं। जैसे पुस्तक धनालय, पुस्तकालय, सुधन आगत, स्वागत, रमाधन ईश, रमेश, दयाधन आनंद, दयानंद। संधि विच्छेद। संधि का अर्थ है मेल या मिलना, विच्छेद का अर्थ है अलग होना। दो वर्णों के मेल से बने नए शब्द को पहले वाली स्थिति में लाना संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे महाशय का संधि विच्छेद है महाधन आशय, स्वागत का संधि विच्छेद है सुधन आगत। अब संधि के भेद। संधि के निम्नलिखित तीन भेद होते हैं। नंबर एक स्वर संधि, नंबर दो व्यंजन संधि, नंबर तीन विसर्ग संधि। आज हम स्वर संधि के बारे में पढ़ेंगे। स्वर संधि, दो स्वरों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है अर्थात जो परिवर्तन होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। जैसे परम धन अर्थ, परमार्थ। प्यारे बच्चों, परम में अंतिम वर्ण स्वर अ है और अर्थ में भी स्वर अ है। इन दोनों स्वरों के मेल से ही परमार्थ बना है, इसलिए यह स्वर संधि है। इसी तरह सूर्य धन उदय, सूर्योदय, यह भी स्वर संधि का ही उदाहरण है। स्वर संधि के भेद। स्वर संधि के निम्नलिखित पांच भेद होते हैं। नंबर एक दीर्घ संधि, नंबर दो गुण संधि, नंबर तीन वृद्धि संधि, नंबर चार यण संधि, नंबर पाँच अयादि संधि। आज हम दीर्घ संधि के बारे में जानेंगे। दीर्घ संधि। दीर्घ संधि के नियम। जब ह्रस्व या दीर्घ स्वर अ, इ, उ के बाद क्रमशः ह्रस्व या दीर्घ स्वर अ, इ, उ आए तो दोनों मिलकर दीर्घ आ, ई, उ हो जाता है। जैसे देवधन आलय, देवालय, परीक्षाधन अर्थी, परीक्षार्थी, रविधन इंद्र, रविंद्र, कविधन ईश, कवीश, भानुधन उदय भानुदय, गुरुधन उपदेश गुरु उपदेश। प्यारे बच्चों, आज के पाठ में बस इतना ही। अब आप सबसे कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे जिससे यह पता चलेगा कि आपने कितना सीखा। बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न नंबर एक, संधि का शाब्दिक अर्थ है। आपके ऑप्शन हैं क मेल या मिलाप, ख अलगाव, ग परिवर्तन, घ उपर्युक्त सभी। आपका सही उत्तर है मेल या मिलाप। आपका अगला प्रश्न है, स्वर संधि का उदाहरण है। आपके ऑप्शंस हैं क जगत धन ईश, ख सतधन आचार, ग विद्याधन आलय, घ निधन फल। आपका सही उत्तर है विद्याधन आलय। अब आपका अगला प्रश्न है, रजनीधन ईश शब्द का सही संधि होगा। आपके ऑप्शंस हैं क रजनीश, ख रजनीश, ग रजनीश, घ रजनी रजनीईश। आपका सही उत्तर है रजनीश। अब आपका अगला प्रश्न है, हिमालय शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। आपके ऑप्शंस हैं हिमधन आलय, ख हिमाधन आलय, ग ही धन मालय, घ इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर है हिमधन आलय। अब प्रश्न अभ्यास, लघुत्तरीय प्रश्न। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर एक, संधि किसे कहते हैं? प्रश्न नंबर दो, संधि के कितने भेद हैं, नाम लिखिए। प्यारे बच्चों, इन प्रश्नों के उत्तर आपको दो से तीन पंक्तियों में लिखना है। आज के लिए बस इतना ही। तो मिलते हैं कल आपसे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।